आज एक रास्ते में जगह मिल गया है यहां पर गुर बन रहा है जो देशी गुर बन रहा है हम आपको पूरा प्रो सक्सेस दिखाते किस तरह से बन रहा है इस चीनी बनी हुई है लेकिन कैसे बनता है पुरा पुरु सक्सेस हम आपको दिखा रहे हैं पहले दिखाते कि गन्य को निचोड़ा कैसे जाता है आई यह मिदर दिखाते हैं लगी हुई है गन्य की मिचोड़ने की मसीन यहां से इस मसीन द्वारा गन्य को निचोड़ा जाता है यहां से गन्य डाला जाता है और गन्य जो है रस बन करके बिल्कुल इस तरह का हो जाता है और रस बाहर निकल जाता है इसके बाद दूसरे नमबर पर यहां पर कडाही में डाला जाता है आपको दिखा रहे हैं यह भट्थी है हम भट्थी पर पीछिस दिखाते हैं पहले नमबर पर आ गया इसके बाद इसको अच्छी तरह से उबाला जाता है जलाया जाता है यह देख रहे हैं उबल रहा है जो है इस तरह का हो जाता है गुरबन के तैयार हो रहा है एक वार इसके बाद आ हमने पहले आपको दिखाया तो हाले उप्यार के रखा हुआ है पे तो आप गोच Runner के रहने वाले तो गहाँ पर देखे होंगे और इधर भठी है देखिए कैसे भठी इधर से लगा हुआ है यह देखिए यह भठी है यहां से आग लगाया जा रहा है और फुल एक गन्य का है इसको आग को जलाने के भी काम ना जाता है इसके छिलके को आग के रूप में बना देते हैं और गन्य तयार जाता है गन्य बन जाता है गुड़ चीनी जो कि हर मिठाई का मावा पे ही है तो ताजा गुड़ खाए नहीं है सर जी एक मैट आई है हम आपको चखवाते हैं ताजा गुड़ थोड़ा टेस्ट कराना सर जी थोड़ा हाथ पे देओ हाथ पे थोड़ा सा देओ थोड़ा सा देओ थोड़ा सा यह देखिए एक गुड़ है खागर के मापको दिखाते हैं